भार्तिय जनता पार्टी का शुरू से मानना है कि कॉंग्रेस पार्टी और भ्रश्टाचार ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। और ग्रश्टाचार के लिए जानी जाती है। कॉंग्रेस व्यभिचार के लिए जानी जाती है कॉंग्रेस इस नोन फॉर करप्शन कमिशन और क्रिमिनलाइजेशन यह कॉंग्रेस का जिसे कहा जाए रीती नीती है जिस पर वो काम करती है अभी अभी जो जारकंड के कॉंग्रेस के सांसद दीरज साहु के ठिकानों से जिस तरीके से पैसे निकल रहे हैं नोटों की गड़ियां निकल रही हैं आप सब लोगों ने तस्वीरों में ये देखा है कि किस तरीके से अलमारियों की अलमारियां विभिन स्थानों पर नोटों की घड़ियां ब्लैक मनी रष्टाचार का पैसा गरीबों का पैसा मेहनत कश लोगों का पैसा जो चूज करके इन कॉंग्रेसियों ने इकठा किया है उसका जीता जाकता प्रमान है और अभी तो गिंती जारी है अभी तो स्कोर चल रहा है ये पता नहीं ये काउंटिंग कहां जाकर के रुकेगी और ये तो ये टिप आफ दी आइसबर्ग है ये सिर्फ इनका एक चोटा सा नमूना है कॉंग्रेस आकंट प्रष्टा चार में डूबी हुई पार्टी है और ये बार बार आईटी एडी एजेंसी इन पर आरोप लगाते रहे हैं आज भारतिय जन्ता पार्टी कॉंग्रेस पार्टी और स्पश्ट रूप में राहूल गांधी से पूछना चाहती है कि धीरत साहू के सिकानों से निकला हुआ काला धन उस पर उनको क्या कहना है ये सोनिया गांधी जी जो एडी आईटी पर हमेशा कटाक्ष करती रही है सेंट्रल एजेंसिस के बारे में प्रश्ट उठाती रही है कि आज हम जानना चाहते हैं देश की गरीब जंता जानना चाहती है कि ये जो आज पकड़ाया है और जो मैंने कहा कि ये एक निमित मात्र है ये तो शुरुवात है और प्रधान मंत्री मोधी जी ने स्वाव कहा है कि हम किसी भी भरष्टाचारी को नहीं चोड़ेंगे और कॉंग्रेस पार्टी के सारे लोग जिस तरीके से लगे वुए हैं सोनिया गांधी और राहुल गांधी को जवाब देना होगा और ये जवाब देना होगा ये पैसा किसका है ये गरीब जनता का पैसा कैसे लूटा गया ये मेहनत कश्च की जनता का पैसा कैसे लूटा गया और भारतिय जनता पार्टी मोदी जी के नितुत में देश में इन सभी रष्टाचारियों को जेल की सलाकों के पीछे डाल करके ही चैन लेगी यह भारतिये जनता पार्टी का लक्ष है आदर्निय मोदी जी ने जो आवान किया है उसको पूरा करने के लिए हम सब लोग लगेंगे और इनको जनता में भी हम इनकी करतूतों को बताएंगे और इनका परदाफास करेंगे